अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इस वीडियो के माध्यम से हम आपको कुछ जरूरी इंपॉर्टेंट अपडेट देंगे। अगर आप सऊदी अरब के अंदर रहते हो तो ये वीडियो जरूर देखिए, क्योंकि अजनबियों के लिए बेहद इंपॉर्टेंट है अपडेट सऊदी के जवाजात की तरफ से दिए गए। मतलब अब आपको डबल पेमेंट करना होगा। इसके बारे में हम और भी डिटेल बताएंगे किस तरह से आपको डबल पेमेंट करना होगा। इसके साथ हम आपको बता दें कि अगर आप सऊदी अरब के अंदर रहते हो तो और भी एक इंपॉर्टेंट अपडेट, मतलब अगर आप वैक्सीन लगवाते हो तो आपको 40 दिनार का अतिरिक्त शुल्क देना होगा। इसके बारे में और भी डिटेल बताएंगे और रिलेटेड जानकारी भी इस वीडियो में आपको बताएंगे। आप जरूर पूरा देखें ताकि पूरी जानकारी मिल जाए। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले हम आपको बता दें कि सऊदी गवर्नमेंट की तरफ से और सऊदी के स्वास्थ्य मंत्रालय की तरफ से अभी अभी अपडेट किया गया है कि जितनी भी सऊदी अरब के अंदर महिलाएं हैं वो जल्द अपना इन्फ्लुएंजा का टीकाकरण पूरा करें। मतलब यही है कि जो इसके लिए बचाव है वो सऊदी गवर्नमेंट की तरफ से किया जा रहा है। इसके साथ ये भी अपडेट किया गया है कि जितनी गर्भवती महिलाएं उनको अभी डर है, इसलिए ये सभी लोग जरूर वैक्सीन पूरा करें। आगे भी अपडेट किया गया है, इसके लिए आप ऑनलाइन बुकिंग करें ताकि आपको फ्लू टीकाकरण लगवाने में कोई भी कठिनाई ना हो, क्योंकि सऊदी के कैरम टैक्सी सर्विस की तरफ से ये सुविधा दी जा रही है। घर बैठे आप इसकी वैक्सीन ले सकते हो। अगर आप अजनबी हो तो खास सर्विस यहाँ पर दिया गया है, लेकिन अजनबियों के लिए एक बुरी खबर है, क्योंकि अगर आप अजनबी हो और सऊदी अरब के अंदर इन्फ्लुएंजा का टीकाकरण लगवाते हो तो 40 रियाल का शुल्क आपसे लिया जाएगा। इसके साथ ये भी अपडेट किया गया है कि अगर आप सऊदी अरब के अंदर जद्दा, रियाद, दम्माम, मदीना में रहते हो तो शाम को 5 बजे से 9 बजे तक ये सुविधा दी जाएगी। दोस्तों, सऊदी की अगली अपडेट एक बेहद इंपॉर्टेंट अपडेट। सऊदी अरब के अंदर आज भी स्कूल को बंद किया गया है क्योंकि भारी बारिश की आशंका जताई गई। इसके साथ सऊदी अरब के अंदर अचानक बिजली गिरने की वजह से सऊदी अरब के खालिद अल गामदी की मौके पर मौत हो गई, जबकि उनके दो दोस्त को घायल हालत में अस्पताल में भर्ती कराया गया है। हम आपको बता दें कि सऊदी अरब के अंदर अगर आप रहते हो तो आपको कहीं भी किसी भी जगह बिना वजह नहीं जाना है, क्योंकि भारी मात्रा में बाढ़ पानी इस तरह से दिखाई देंगे आपको अगर बाहर निकलेंगे तो। दोस्तों, अगली अपडेट बताने से पहले ही हम आपको बता दें कि अभी सऊदी के Arab News 24 की तरफ से आप सभी लोगों को हार्दिक शुभकामनाएं नए वर्ष की, मतलब आपको हैप्पी न्यू ईयर। सऊदी की अगली अपडेट के अनुसार बताया गया है कि सऊदी अरब के अंदर अगर आप बाहर निकलते हो तो आपसे 200 रियाल लिया जाता है, जबकि अतिरिक्त 2 महीने के लिए प्रत्येक महीने पर आपको 100 रियाल लिया जाता था। मतलब यहाँ पर 100 रियाल आपसे लिया जाता था, लेकिन अब परिवर्तन कर दिया गया है। अगर आप सऊदी अरब से विदेश जाते हो, एक महीने के अतिरिक्त विस्तार करना चाहते हो तो वहाँ पर प्रत्येक महीने के लिए अब आपको डबल शुल्क देना होगा। ये नई शर्त बनाई गई है सऊदी गवर्नमेंट की तरफ से। इसी तरह अगर आप सऊदी अरब में रहते हो, अगर आप निकास जारी करवाते हो तो वहां पर 3 महीने के लिए आपको 500 रियाल देना होगा और प्रत्येक अतिरिक्त महीने के लिए आपको 200 रियाल का शुल्क देना होगा। यानी इसका मतलब ये है कि अगर आप अब इस तरह कार्य करते हो तो आपको सावधान सतर्क रहना है, लगातार आपको सफ़र नहीं करना है, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा फीस में बढ़ोतरी कर दिया गया है। इसके साथ आगे भी अपडेट किया गया है कि सऊदी अरब के अंदर अगर आप रहते हो और वहां से अगर आप सफ़र करते हो तो इसमें प्रत्येक माह के लिए, मतलब फिर अगर आप दोहराते हो, सऊदी अरब से अपने देश चले जाते हो, फिर वहां पर आप अपना जो निकास है वो बढ़वाते हो, उसके बाद फिर बढ़वाते हो दोबारा, तो वहाँ पर आपको हर महीने के लिए 400 रियाल देना होगा। तो ये काफ़ी ज़्यादा बुरी खबर है अजनबियों के लिए।